नमस्कार, आज संडे है और मैं आप लोगों को पिछले हफ्ते की ऑटोमोबाइल न्यूज के बारे में बताने वाला हूं। इस संडे न्यूज काफी कम है, बहुत कम है, बहुत ज्यादा कम है। दो चार पांच मिनट का वीडियो बनेगा, एग्जैक्ट लेंथ तो मुझे नहीं पता, बनाने के बाद ही पता पड़ेगी। जिन लोगों को नहीं पता, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, उनको बता दूं कि भाई ये अनएडिटेड होता है, ये सिंगल टेक में पूरा का पूरा वीडियो बनाया जाता है। कोई गलती होती है तो वो आपको दिख रही होती है, उसको मैं एडिट नहीं करता, हटाता नहीं हूँ। कई सारे लोग बोलते हैं कि यार आप तो अपने वीडियो में फ़ोटोज़ डालते हो, मतलब एडिट करते हो, तो झूठ क्यों बोलते हो? यार फ़ोटोज़ तो डालनी पड़ती है ना प्रेजेंटेशन के लिए, आपको भी देखने में अच्छा लगता होगा, चीज़ें रिलेट करती होंगी। तो जिस गाड़ी के बारे में बात कर रहा हूँ फ़ोटो तो डालनी पड़ती है, वरना आपको भी मज़ा नहीं आएगा और ऑब्वियसली मेरी बात आपको पूरी तरह से समझ में भी नहीं आएगी। थोड़ा अच्छा लगता है आंखों को, लगने दो। तो न्यूज़ पर आते हैं, मेन टॉपिक पर आते हैं। गवर्नमेंट पैसेंजर्स की सेफ्टी को लेकर थोड़ी चिंतित है। कुछ समय पहले भी गवर्नमेंट ने airbag, ABS, reverse parking sensor और manual override over central locking जैसे फीचर्स थे पाँच छः, उनको मैंडेटरी कर दिया था कि ये फीचर्स हर किसी गाड़ी में मिलने ही मिलने चाहिए, इसके बिना आप गाड़ी इंडियन मार्केट में बेच ही नहीं पाओगे। अब उन फीचर्स के अलावा फ्रंट पैसेंजर एयरबैग भी मैंडेटरी करने वाली है। कंपनियों ने क्या किया कि जो एंट्री लेवल सेगमेंट की गाड़ियां हैं, चार पांच लाख रुपए तक के बजट में आ जाती हैं, उन बजट में आने वाली गाड़ियों में आपको सिंगल ड्राइवर एयरबैग स्टैंडर्ड मिलता है और जो पैसेंजर एयरबैग होता है, ड्राइवर के बगल में बैठे हुए पैसेंजर का जो एयरबैग होता है वो एज अ ऑप्शन मिलता है। अगर आप चाहो तो कुछ पैसे ज़्यादा दो और वो एयरबैग ले लो, नहीं तो वो आपको नहीं मिलेगा या फिर टॉप वेरिएंट में मिलेगा। तो ये चीज़ गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट नहीं की है। अब गवर्नमेंट ये बोल रही है कि आपको हर किसी गाड़ी में, चाहे वो कितनी भी सस्ती हो, दो एयरबैग कम से कम देने ही देने हैं। इसकी वजह से एंट्री लेवल सेगमेंट की जितनी भी गाड़ियां हैं सबके प्राइसेस पाँच से दस हज़ार रुपये बढ़ जाएंगे। हालांकि इस तरह की कंडीशन में पाँच से दस हज़ार से ज़्यादा ही पैसे बढ़ाए जाएंगे। आमतौर पे अगर आप ऑप्शनल वेरिएंट लेते हैं जिसमें पैसेंजर एयरबैग भी मिल जाता है तो पाँच से सात हज़ार रुपये आपको ज़्यादा देने पड़ते हैं, लेकिन इस मौके का फ़ायदा हर कोई कंपनी उठाएगी और थोड़े पैसे बढ़ाएगी। तो अगर आप खरीदने वाले हो और पैसेंजर में इंटरेस्टेड नहीं हो तो अभी खरीद लो। वैसे भी जनवरी से सभी गाड़ियों के प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, तो तीन चार दिन बचे हैं, एक नई गाड़ी खरीदने का प्लान है, मूड है तो खरीद लो। audi A4 का facelift 5 जनवरी को लॉन्च होने वाला है। इसकी बुकिंग्स ऑफिशियली स्टार्ट हो चुकी हैं। दो लाख रुपए के टोकन अमाउंट देकर आप इसे बुक करा सकते हैं। इसमें two litre turbocharged petrol engine मिलने वाला है जो 190 bhp powerful होगा। मैं आपको बता दूं कि ये facelift में ये नया इंजन है, पहले इसमें 1.4 लीटर मिला करता था, जिसे रिप्लेस कर दिया है इस नए टू लीटर इंजन ने। BMW three, three series का लॉन्ग व्हील बेस वर्जन, मैं बोलने में दिक्कत होती है ये ऊपर नीचे, long wheel base version launch होने वाला है 21 जनवरी को। ये वर्जन अपने स्टैंडर्ड वर्जन से 110 mm, 110 mm लॉन्गर होगा, लंबा होगा।
इसका जो स्टैंडर्ड वर्जन है वो इंडियन मार्केट में इस समय 42 लाख रुपए से 50 लाख रुपए तक का मिलता है और ये लॉन्ग व्हील बेस वाला वर्जन जो है वो आ, उससे महंगा होगा। skoda इंडियन मार्केट में एक मिड साइज एसयूवी लॉन्च करने वाली है, जिसे मार्च में जिसका वर्ल्ड प्रीमियर किया जाएगा, लेकिन उसके पहले ही इसको इंडियन रोड्स पर टेस्ट करते हुए देखा गया है। ये गाड़ी skoda की इंडिया के अंदर पहली मेड इन इंडिया कार होगी। ठीक है, इसमें वन लीटर और 1.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन मिला करेगा। ये गाड़ी इंडिया के लिए स्पेसिफिकली बनाए गए एमक्यूबी प्लेटफॉर्म के ऊपर बेस्ड होगी, जिसकी वजह से ये अपने राइवल्स से ज्यादा स्पेशियस हो सकती है। honda मोटर्स ने honda सीआरवी और honda सिविक दोनों के ही प्रोडक्शन को डिसकंटिन्यू कर दिया, मतलब कि ये गाड़ियों का प्रोडक्शन बंद कर दिया गया है। इसके पीछे की वजह यह है कि इनका जो ग्रेटर नोएडा वाला प्लांट है उसे बंद कर दिया गया है। वहां पर इन दोनों गाड़ियों को बनाया जाता था, इन दोनों गाड़ियों की डिमांड नहीं थी, इसलिए honda ने नए प्लांट में इनकी पूरी व्यवस्था सेट करने का मतलब नहीं समझा और इनको डिसकंटिन्यू कर दिया। पर्सनली मुझे थोड़ा बुरा लगा, honda सिविक के लिए एक बेहतरीन गाड़ी है, अपनी सेगमेंट में काफ़ी प्रीमियम गाड़ी है, बेहतरीन रोड प्रेजेंस, बेहतरीन राइड एंड हैंडलिंग क्वालिटी, लेकिन अफसोस ये गाड़ी अब इंडिया इंडियन मार्केट में बंद हो चुकी है, क्योंकि सेडान्स की यहाँ पर अब उतनी डिमांड नहीं रही। इसके अलावा सिविक एक प्रीमियम सेडान है, उतने बजट में जाके वैसे ही कम कस्टमर्स होते हैं। पहले toyota वालों ने कोरोला अल्टिस को बंद कर दिया था, अब उसकी सेगमेंट की सिविक बंद हो गई है, अब एलेंट्रा बची है, देखते हैं कब तक बची है। एप्पल वाले मोबाइल में तो कुछ नया नहीं कर पा रहे हैं, आ, लेकिन जिंदगी में कुछ नया करने की विचार लेके घूम रहे हैं। ये एक नई गाड़ी लॉन्च करने वाले हैं, एप्पल वाले एक नई गाड़ी लॉन्च करने वाले हैं। आपने सही सुना, मैं कोई गलत नाम नहीं बोल रहा हूं। ये गाड़ी एक इलेक्ट्रिक कार होगी जिसमें नेक्स्ट लेवल टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेगी, मतलब कि इसमें जो इलेक्ट्रिक मोटर लगी होगी वो उसकी रेंज काफी तगड़ी होगी, काफी दूर तक चला करेगी। ये इस गाड़ी का 2024 में डेब्यू किया जाएगा। रोड पर खरीदने को ये कब मिलेगी पता नहीं, पर 2024 तक आपको इंतजार करना पड़ेगा इसको देखने भर के लिए। सिट्रन, कई लोग इसे सिट्रोइन बोल सकते हैं, अपना अपना वो है, लेकिन जहां तक मैं सिट्रन बोलता हूं। ये गाड़ी, सॉरी, ये ब्रांड का नाम आपने पहले कई बार सुना होगा, ये इंडियन मार्केट में अभी नहीं है लेकिन आने वाली है। जैसे कि Great Wall Motors of China आने वाली थी, ये आने वाली थी, एक दो कंपनी और आने वाली थी, लेकिन आ नहीं पाई कोरोना वोरोना के चक्कर में। इसकी C five Aircross SUV Indian market में आने वाली थी 30 से 35 लाख रुपए की सेगमेंट में, जिसमें 2 लीटर डीजल इंजन मिला करेगा। लेकिन इस गाड़ी के बाद जो भी सिट्रन गाड़ियां लॉन्च करेगा इंडिया में, उनमें ज्यादातर गाड़ियां सिर्फ पेट्रोल इंजन के साथ लॉन्च होंगी, उनमें ज्यादातर गाड़ियों में डीजल इंजन नहीं मिला करेगा। ये न्यूज है।
इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, toyota Fortuner का facelift 6 जनवरी को लॉन्च होने वाला है। तो भैया जितने भी नेता वेता हैं, गली कुच्चे के छुटभैये हैं या फिर गुंडे गुंडे हैं, दबंग लोग हैं, वो लोग तैयार हो जाओ, आपकी सवारी का एक नया चेहरा लॉन्च होने वाला है 6 जनवरी को। 40 लाख रुपए लेके शोरूम पर पहुंच जाना। टूसॉन के ऊपर बेस्ड जेनेसिस की जी वी सेवेंटी एस यू वी की इंजन डिटेल्स को रिवील कर दिया गया है। इसमें तीन इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, 2.2 लीटर इंजन जो कि डीजल है, 210 bhp powerful है, 2.5 लीटर पेट्रोल इंजन 304 bhp powerful है, 3.5 लीटर पेट्रोल इंजन जो 380 bhp powerful है। ये गाड़ी इंडिया में आएगी नहीं आएगी नहीं पता, हाल फिलहाल तो ये जेनेसिस ब्रांड ही इंडिया में नहीं है। जेनेसिस ब्रांड जिन लोगों को नहीं पता उनको बता दूं कि भाई hyundai वालों की एक प्रीमियम ब्रांड है जिसका नाम जेनेसिस है। ये सिर्फ प्रीमियम कार्स लॉन्च करती है, ये इंडिया में अभी नहीं आई है। शायद हो सकता है इसे एक्सपोर्ट करके थोड़ा hyundai वाले चेक करें कि यहाँ पे डिमांड है भी या नहीं है। अगर बिक गई तो शायद जेनेसिस आ भी जाए। जनरल मोटर्स, आपने नाम सुना होगा, शेवरोले कंपनी की यहाँ गाड़ियाँ बिका करती थी। शेवरोले कंपनी जनरल मोटर्स की है। ये यहाँ पर काम कर रहे थे, शेवरोले तो गए हुए काफ़ी टाइम हो गया, लेकिन जनरल मोटर्स यहाँ पर अभी भी अपनी गाड़ियों को बना रहा था और बना के उन्हें एक्सपोर्ट कर रहा था, लेकिन अब उन्होंने वो ऑपरेशन भी अपना बंद कर दिया है। तालेगांव पुणे में इनका प्लांट था, उस प्लांट को बंद कर दिया गया है। Next gen Scorpio, काफ़ी सारे लोग इस गाड़ी का इंतजार कर रहे हैं, सिर्फ इसी का नहीं, X U V five double O की नेक्स्ट जनरेशन का भी कर रहे हैं, लेकिन कोरोना की वजह से काफ़ी डिले हो गया। लेकिन अब एक लगभग कंफर्म न्यूज़ मिली है कि भाई X U V five double O के लॉन्च होने के बाद स्कॉर्पियो की नेक्स्ट जनरेशन को लॉन्च किया जाएगा अप्रैल या जून के आसपास। एग्जैक्ट डेट अभी नहीं पता, जब पता पड़ेगी वो भी आपको बता दूंगा। इसके अलावा स्कॉर्पियो में थार वाले इंजन मिलेंगे, लगभग कंफर्म है ये न्यूज़। थार में आपको 2.2 लीटर डीजल और 2 लीटर पेट्रोल इंजन मिल जाता है और यही दोनों इंजन स्कॉर्पियो में आपको मिलने वाले हैं। स्कॉर्पियो में भी आपको टू व्हील ड्राइव के साथ साथ फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन मिलेगा। Suzuki G S X R one thousand R के लेजेंड एडिशन को अनवील किया गया है यूरोपियन मार्केट में। ये एडिशन अनवील इसलिए किया गया है क्योंकि कंपनी के नाम पे सात चैंपियनशिप हैं, जिसे सेलिब्रेट करने के लिए इस लेजेंड एडिशन को अनवील किया गया है। हीरो मोटोकॉर्प अपनी सभी मोटरसाइकिल्स के एक जनवरी से प्राइसेस बढ़ाने वाला है, लगभग डेढ़ हजार रुपए तक प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। सिर्फ हीरो ही नहीं, हर कोई कंपनी अपनी गाड़ियों के प्राइसेस को जनवरी से बढ़ाने वाली है। तो अगर आप इच्छुक हो तो तीन चार दिन बचे हैं, खरीद लो, कुछ पैसा बच जाएगा। Aprilia S X R one sixty one point two six lakh rupees में लॉन्च कर दी गई है। इसमें वन सिक्सटी सीसी इंजन मिलता है जो इलेवन बी एच पी पावरफुल है और eleven point six N M torque है। बजाज मोटर्स ने एक नया मैन्युफैक्चरिंग प्लांट चकन में खोलने का प्लान किया है साढ़े छह सौ करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट के साथ। इस प्लांट में K T M, Husqvarna, Triumph motorcycles को बनाया जाएगा। आखिरी न्यूज है मोटो गुजी, गुज्जी, गुजी, देख लेना जो भी हो, गुज्जी गुजी, मोटो गुजी वी सेवन को रिवील किया गया है। इसमें साढ़े आठ सौ सीसी इंजन मिलता है जो 65 बी एच पी पावरफुल है और 73.2 एन एम टॉर्की है। तो भाई यही थोड़ी बहुत न्यूज़ थी इस हफ्ते की, ज़्यादा न्यूज़ नहीं है। आ, इसके अलावा जो लोग जानना चाहते हैं कि भाई अपनी टू व्हीलर या फोर व्हीलर के लिए सबसे अच्छी एसेसरी, सस्ती और अच्छी और रिलायबल एसेसरी कौन सी है, या फिर मैं अपने वीडियोस रिकॉर्ड करने में, शूट करने में किस माइक का इस्तेमाल करता हूँ, किस कैमरा का इस्तेमाल करता हूँ, लाइट्स कौन सी हैं और बाकी क्या-क्या है, तो उन सब की जानकारी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आप चाहें तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं, साथ में लिंक्स भी हैं, अगर उन प्रोडक्ट्स को खरीदना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में तो बस इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।